हलो, गुद मॉर्निंग बच्चो, हाव आ यू, होप, ओल आर फाइन, चलो, हमने लास्ट टाइम एडिसन किये थे, वेसे ही हाज हम बुक में से डायरेक एडिसन करेंगे, आप सबको अच्छा लगेगा और आएगा भी, चलो, लेट्स एड यूसिंग डोट्स, चलो हमें अधिसन करना है और उसके साथ हमें एडिशन करना है, चलो, यहाँ पे, हमें पहले दिख रहा है, यह किसकी साइन है, एडिसन की, इसे कौन सी साइन बोलते हैं, प्लस की, अभी यहाँ पे लिखाए टू, तो यहाँ पे टू डोट्स लिए हुए है, उसमें एड करेंगे, और कितने dots set करेंगे तो one, तो total कितने हुए, देखो, total count करने के लिए one, two, three, तो total कितने हुए, three, वेसे ही, यहाँ पे आपको मेरे साथ बता ना है, यह कितने लिखे हुए है, three, तो हमने यहाँ पे three dots बनाए, one, two and three, उसके बाद यहाँ पे addition की sign है, और one लिखा हुआ है, तो हमने one dots बनाया, तो total कितने हुए, वो आपको count करके नीचे लिखना है, one, two, three and four, तो हम लिखेंगे यहाँ पे four, now, next, four, तो यहाँ पे हम four dots करेंगे पहले, one, two, three, four, उसमें add करेंगे one, तो total हुए, one, two, three, four, five, वैसे हम यहाँ पे लिखेंगे five, आपे ना finger की मदद से भी addition कर सकते हैं, चलो, जैसे की हमारी total एक हाथ में कितनी उंगलिया होती है, five, देखो, one, two, three, four and five, total कितनी उंगलिया है, five, देखो, इसमें हम, यह है two, उसमें हम one add करेंगे, यानि कि एक odd डालेंगे तो कितनी होगी, three, ओके, आप घर पे भी try करना, और ममी के साथ भी try करना, देखो, यहाँ पे है two, one and two, उसमें plus add करेंगे, one and two, two and two, okay, हमने पहले draw किया, two लिखा हुआ है, तो हमने one and two add किया, और दूसरा two है तो, one, two, three and four, total four है, लेकिन हमें count करना है, यानि कि कोई छूट ना जाए, one, two, three, four, यहाँ पे four लिखा, वेसे ही अब हम सब में two add करेंगे, तो कितने होएंगे, अभी three है, तो हमने three पहले बनाए, one, two and three dots बनाए, उसके बाद two add करेंगे, यानि one and two add भी किया है, तो total कितना हुआ हुआ हमें count करके लिखना है, तो कोई रह न जाए, इसलिए हम उसे cut करते जाएंगे, one, two, three, four and five, now हम यहाँ पे five डिखेंगे, अभी और देख लो एक बार, यह है four, तो हमने four यहाँ पे dots पहले, रोकिए one, two, three and four, उसके plus की sign है, यानि कि हम add करेंगे उसमें two, तो हमें two और row करने है, one and two, तो total कितने हुए, वो count करके लिखो एक बार, one, two, three, four, five, six, yes, तो यहाँ पे हम लिखेंगे six, चलो, और एक बार देख लो, हमारे पास जो दो, समझ लो कि हमारे पास दो सेब है, यानि कि two apples से, उसमें one more apple add करेंगे, कितने होंगे, three, yes, आपको अच्छे लगते हैं न, देखो, अभी हमारे पास, कितने ये, देखो, एक थ्री सरकल है, समझ लो कि हमारे पास थ्री सरकल है, one, two and three, उसमें one add किया तो हुए, four, उसी तरह से आपको add करते जाना है, और cut करके total कितने हुए, वो लिखने है, ओके, तो आज हम EBS में करेंगे body, tick the right things that you do on your own, जो आप अपने तरीके से कर सकते हो न, उस पे tick करना है, वेसे तो हम body parts करते हैं, लेकिन जो आप अपने आप से करते हो, अभी आप बड़े हो गए न, आप कितने एर के हो, five या six एर के, तो फिर आप अपने आप से क्या कर सकते हो, उसमें tick करना है, चलो, ये क्या है, brush short treat, आप अपने आप से brush करते हो न, येस, अभी तो बड़े हो गए हो, अपने आप से brush कर लेते हो, तो हम इसमें करेंगे tick, उसके बाद है, comb your hair, चलो, girl होगी, तो भी वो अपने आप से comb कर लेती है, hair, and boy होगा, वो भी अपने आप से comb कर लेता है, तो फिर हम करेंगे tick mark, सबको अपने बाल बनाने आ गए है उसी तरह से, यहाँ पे एक बच्चा है न, वो खाना खा रहा है, eat your food, हम अपने आप से खाना खा लेते हैं, अच्छे से मम्मी को परिशान नहीं करते हैं, तो हम यहाँ पे tick करेंगे, अपने आप से हम खाना खाते हैं, तो सब अच्छे बच्चे हैं, रोज खाना खा लेत से बात हम अपने आप से ना भी लेते हैं कभीकभी हमें मम्मी की HELP लेनी पड़ती है तो हम इसमें टिक करेंगे ईप सर्ट क्रेंट हम अपने बटन बंद कर लेते हैं ना यह के अब हमुअरे हमारी वूलन के जो इन के संद्धर होते उसके बंद कर लेते हैं जैकेट भी बंद कर लेते हैं अब इतरे स्कूल हना यूिफोर्म की बटन भी मं बंद कर लेते ना तो हम से गजिन Do your homework क्या आप अपने तरीके से homework कर लेते हो Yes या No कर रहे हो ना अपना homework रोज Yes तो हमें इसमें tick mark करना है चलो Fill in the blanks जो आप भी उससे क्या करते है वो करना है Help the box हमें यहाँ पे दिये हुए box की help लेके इन लोग की help करनी है I write with my hands आप किस से लिखते हो Hand से हाथ से लिखते हो ना I write with my hand तो हम लिखेंगे Hand कहाँ पे दिया हुआ गया है Yes हम अपने हाथ से लिखते है वैसे ही यह लड़की वोक कर रही है दिख रहा है I walk with my हम किस से वोक करते है चलते है Legs से Yes Legs से तो यहाँ पे दिख रहा है Third में ही है Legs तो हम लिखेंगे Legs उसके बाद I see with my हम किस से देखते Yes अपनी आँखों से I see with my eyes काहाँ पे है eyes यह तो यह और है Hand No Legs से No किस से देखते है Eyes से तो यहाँ पे हम लिखेंगे Eyes E-Y E-S Eyes उसके बाद है देखो यह क्या है Listen to music यह सुन रहा है ना Music सुन रहा है यह से देखो यहाँ पे Headphone लगा के Music सुन रहा है I hear with my हम किस से सुनते है अपने कानों से कानों से सुनते हैं न चलो यहाँ पे First में ही है E-Ears उसके बाद I test with my हम खाना खाते है जो अच्छा अच्छा तो हमें test किस से आता है I say आता है आँक से test करते है No कोई करता है I say it is No तो हम किस से test करते है Tung से हमारा test जो आता है वो हम Tung से करते है तो Tung का spelling होगा सब से last में दिखरा है Tung T-O-N-G-U-E Tung हमारी कितनी Tung होती है Only one वैसे ही चलो देखो यहाँ पे है ना एक लड़की अपनी डोल को touch कर रही है तो I touch with my किस से आप touch करते हो उसको अपने hand से हम कुछ भी हमें उठाना होता है touch करना होता है तो हम किस से करेंगे अपने hand से ह, A, N, D hand किस से touch करेंगे hand तो आज हमने हमारे body हमारे body से हम क्या क्या कर सकते है वो है filling in the blanks हमारे hand से हम कुछ भी touch कर सकते है हमारा हम लिखते किस से है तो अपने hand से ही लिखते है फिर I walk with my legs I see with my eyes I hear with my ears and taste with my tongue I touch with my hand and I smell with my हम खुसबू जो हमें आती है कोई भी स्मेल आती है वो हम किस से लेते है नोस से तो हम यहाँ पे लिखेंगे नोस नोस का स्पेलिंग होएगा N-O-S-E नोस ओके तो बच्चों तब तब के लिए बाइ बाइ गर पे रहीएगा से पर रहीएगा ओके